गुजरात में अभी तक नामांकन की प्रक्रिया शुरू नहीं हुई, पर जिस तरह से चुनावी माहौल गर्माता जा रहा है, एक और परसोत्तम रूपाला का जो विवाद है वो शांत होने का नाम नहीं ले रहा। वहीं दूसरी ओर बीजेपी ने अपनी सारी तैयारियां जो हैं पुरजोश में शुरू कर दी है। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सी आर पाटिल सभी जिलों में जाकर बूथ कार्यकर्ताओं को मिल रहे हैं और उनका सम्मेलन कर रहे हैं और उनमें पूरी तरह से ताकत भर रहे हैं कि हर लोकसभा पे पाँच लाख की लीड कैसे लाई जाए। उनका जो है हर लोकसभा पे पाँच लाख की लीड तभी आएगी जब हर कार्यकर्ता अपने बूथ को जीतेगा। यानी कि अगर अपने बूथ पे कार्यकर्ता ने मेहनत की और बूथ जीत लिया तो वो रास्ता साफ हो जाएगा लोकसभा सीट जीतने का, और लोकसभा सीट जो है वो पाँच लाख से ज़्यादा की लीड के साथ तभी जीत पाएंगे जब हर बूथ पे जीत मिलेगी। विधानसभा चुनाव में भी जो बूथ माइनस रहे थे या फिर पिछले लोकसभा चुनाव में भी जो बूथ माइनस रहे उनको प्लस कैसे किया जाए, ये पूरी बात वो अपने कार्यकर्ताओं के साथ कर रहे हैं और उनको ताकत भर रहे हैं कि आने वाले चुनाव में किसी भी तरह जो है हर लोकसभा लोकसभा सीट को भाजपा को पाँच लाख की लीड से जीतना है, वहाँ पे कोई कमी ना रह जाए, कोई चूक ना रह जाए, उसके लिए कार्यकर्ताओं में पूरी तरह से जोश भरने का काम भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सी आर पाटिल कर रहे हैं और उन्होंने हर जिले में कार्यकर्ताओं के साथ मिलना शुरू कर दिया है, उनको समझाने का शुरू कर दिया है। पिछले दो दिनों में वो पांच जिलों में इस तरह का पूरा कार्यकर्ता सम्मेलन कर चुके हैं और लगातार कार्यकर्ताओं के बीच ही नजर आ रहे हैं। वहीं दूसरी ओर जो सबसे विवादास विवाद जहां पे चला है राजकोट सीट पर, केंद्रीय मंत्री पुरषोत्तम रूपाला दिल्ली से लौटने के बाद अपने चुनावी मत क्षेत्र में पहुंचे और वहां पे उन्होंने लगातार अब प्रचार अभियान शुरू कर दिया है। आज उनकी सारी बैठकें हैं, टिफिन बैठक होने के साथ ही उन्होंने कार्यकर्ताओं के साथ मिलना शुरू किया और अपना चुनाव प्रचार जो है वो वापस शुरू कर दिया है। दो दिन के अंतराल के बाद वापस चुनावी मैदान में रूपाला दिखे हैं। उनको जैसे दिल्ली का बुलावा आया, काफ़ी अटकलें शुरू हुई थी कि रूपाला को बदला जाएगा, पर उन्होंने साफ कर दिया कि वो केंद्रीय कैबिनेट की मीटिंग में शामिल होने के लिए दिल्ली गए थे और वो मीटिंग खत्म करके वो वापस आए हैं और वापस अपने चुनावी क्षेत्र में जो है वो काम पर लग चुके हैं। एक और क्षत्रिय समाज लगातार मांग कर रहा है कि जब तक रूपाला का टिकट बदला नहीं जाएगा तब तक क्षत्रिय समाज का विरोध जो है वो कम नहीं होगा। वैसे में अब जिस तरह से चुनाव प्रचार शुरू कर दिया है रूपाला ने, तो एक बड़ा मैसेज रूपाला की ओर से दिया जा रहा है और पार्टी की ओर से दिया जा रहा है, पर अभी भी जो क्षत्रिय समाज का विरोध है वो शांत नहीं हुआ है। तब देखना ये होगा कि किस तरह से भाजपा जो है इस पूरे मामले को ठंडे बस्ते में डालती है और किस तरह से क्षत्रिय समाज को मना पाती है, ताकि जो है चुनावी मैदान में क्षत्रिय समाज कोई ज़्यादा दिक्कत भाजपा के लिए पैदा ना करे, क्योंकि क्षत्रिय समाज का जो है हर सीटों पर, सौराष्ट्र की ज़्यादातर सीटों पर क्षत्रिय समाज का प्रभुत्व है। वैसे में वहाँ पे कम से कम नुकसान हो या कोई नुकसान ना हो, उसकी पूरी जो है पूरा ध्यान भाजपा के द्वारा रखा जा रहा है और इसीलिए क्षत्रिय समाज के भाजपा के नेताओं को आगे किया गया और समाज के साथ बात करने के लिए उनको कहा गया कि समाज के आगे अग्रणी को आप समझाइए और उनको बताइए कि माफ़ी मांग ली गई और अब विवाद को जो है वो शांत कर दिया जाए, विवाद को ठंडे बस्ते में डाला जाए। पर फिर भी क्षत्रिय समाज नहीं माना था। वैसे में अब रूपाला ने फिर से एक बार प्रचार शुरू कर दिया है। तब देखना ये दिलचस्प होगा कि किस तरह से भाजपा इस पूरे मसले को जो है वो शांत कर पाती है।
दूसरी ओर कांग्रेस ने जो अपनी सात विधान लोकसभा सीटें हैं जो बाकी थी उसमें से तीन लोकसभा सीटों पर जो है वो उम्मीदवार घोषित कर दिए हैं। जो जूनागढ़ है वहाँ पे हीराभाई जोटवा को टिकट दिया गया है, जो अहिर समुदाय से आते हैं और वहाँ पे वो काफ़ी लंबे समय से सामाजिक कार्यों से जुड़े हुए थे और उनको वहाँ पे टिकट दिया गया है। वडोदरा सीट पे जो है वो क्षत्रिय को टिकट दिया गया है। जसपाल सिंह पडियार लंबे समय से जो है वो क्षत्रिय समाज का विवाद चल रहा है। वैसे में वडोदरा जो भाजपा की सेफ सीट मानी जाती है उस सीट के ऊपर कांग्रेस ने एक दाव खेला है। क्षत्रिय नेता को टिकट देकर जो पादरा के पूर्व विधायक भी रह चुके हैं तो उनको वहां पे उतारा गया है ताकि क्षत्रिय समाज के वोट जो है वो जीत पाए। वैसे वडोदरा सीट जीतने की स्थिति में कांग्रेस नहीं है, वो बीजेपी की सबसे मजबूत सीटों में से एक है, पर फिर भी बीजे कांग्रेस ने एक क्षत्रिय चेहरे को उतार कर जो है एक राजकीय समीकरण बनाने की कोशिश की है कि क्षत्रिय समुदाय का वोट जो है उनको मिले, क्योंकि बीजेपी ने छब्बीस में से किसी भी क्षत्रिय को टिकट नहीं दिया है। वैसे में कांग्रेस ने अपनी ये रणनीति बदली है। साथ ही सुरेंद्रनगर सीट पर उन्होंने जो है वो अपने पूर्व विधायक ऋत्विक मकवाणा को टिकट दिया है ताकि वो कोली समुदाय प्रभावित बैठक है और वहाँ पे भी बीजेपी जो है एक नए चेहरे को बीजेपी ने उतारा है। तो वैसे में वो पूरी कोशिश की जा रही है कि किस तरह से जो है वहाँ पे कांग्रेस जीत पाए और कांग्रेस जो है वहाँ पे फाइट में दिखे, उसके पूरे प्रयास जो है किए जा रहे हैं और इसीलिए ऋत्विक मकवाणा को जो है वो टिकट दिया गया है और कांग्रेस वहाँ पे काफ़ी समझदारी के साथ कांग्रेस ने इन तीन टिकटों का बंटवारा किया है। बाकी जो चार सीटें हैं वहाँ पे देखना होगा कि कांग्रेस के कौन से उम्मीदवार होंगे। अहमदाबाद से कैमरामैन जमीन व्यास के साथ ब्रजेश जोशी, chunav aaj tak.